साथियों नमस्कार एक पर फिर आपके बीच टाक्टर जिटेन कुमार फार्मासिस्ट एक मस्टर साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे हब्बे मुम्सिक जदीद साथियों हब्बे मुम्सिक जदीद एक जो है यूनानी पदती से बनाई हुई यूनानी 100% हरबल दवा है दवा खाना तिबतिया कालेज अलीगण की बहुत ही पेमस्थ यह दवा है साथे शाथे इसके कंपोजीसन की बात करेंगे साथियों, और साइड इफेक्ट की बात करेंगे, डोजेस की बात करेंगे, यूजेस की बात करेंगे, मर्पी की बात करेंगे साथियों, हब्य मुंसिक जदीद जो है, साथियों, एक मैजेंट, मैजेंट मतलब मैजिकल रेमडी है साथ को magical remedy क्या होता है कि ये debility की problem को दूर करती है या पूरसों के अंदर ना पुल सकता कि जो लच्छड आने लगते हैं उन लच्छड को दूर करती है साथी साथ जिनके अंदर पूरुस बाज़पन की समस्य आ जाती है ऐसे केस में क्या होता है हब्बे मुमसित जदीद का इस्तमाल करते हैं तुरंट समस्य दूर हो जाती है और बहुत अच्छा फाइदा मिलता है तो कहने का मतलब it is a magical remedy है to provide motivational ability to providing genetic power genetic मतलब यह होता है कि साथियों एक आनुवानसिकी power कहने का मतलब जो power by birth मिलती है generate करती है हब्बे मुमसित जदीद and it is useful to overcome the sensitivity of sexual gland और यह sexual gland को जो है stimulate करती है और उससे क्या होता है कि sex की समस्या दूर हो जाती है and powerful formula इसके अंदर मिला है maintain the construction a long period of time और यह duration time को भी बढ़ाती है साथियों साथियों to provide a more satisfying sexual experience with partner partner को अनंद मिलता है साथि साथ duration time को बढ़ाती है and there is an absolute remedy which helps in keeping semen for long period of time और यह क्या होता है कि semen के अंदर जो debility हो जाती है उसको जो है strong करती है और इस्पर्म को जो है strong करती है साथियों साथियों हव्य मुम्सिक जदीद जो है यह सभी आयर्विदी यूनानी medical store और साथि साथ आनलाइन भी आप परचेज कर सकते हैं साथियों यह जो है साथियों दवा खना तिबदिया अलीगड जो है उसकी दवा है और इसके अंदर 25 पील्स होती है 25 पील्स होती है 279 रुपीस की MRP है साथियों साथियों composition की बात करेंगे तो साथियों जब भी परचेज करेंगे इसमें देखेंगे बहुत तरह की दवाईयां मिली हैं, जैसे कि कन्नाबिस, कन्नाबिस सटाइवा बायलोजकल सोर्स होता है, और इसको यूनानी में जो नाम इसका है बरगे भांग, या भांग कह सकते हैं, तो भांग इसके अंदर जो मिली है, इसलिए डॉक्टर की देख रेक में इसको लेना इस प्लेजर और यह आनंद देती है, पार्टनर को, एफ्रोडियसिक है साथी, क्योंकि इसके अंदर कहना भी मिला है, कहना भी एक आयरवेदिक कून, ड्रग है, आवसधी है, जिसका नार्कोटिंग में भी इस्तमाल किया जाता है, और यह सेक्स के लिए भी इस्तमाल किया जाता है, साथी साथ इसमें अजवाइन मिला है साथी, वह एजवाइन क्या करता है, कि नंबर आफ स्पर्म काउंट को बढ़ाता है, कहने का मतलब है, हेल्च इन इंप्रूविंग भी नंबर आफ स्पर्म काउंट, जो इस्पर्म डेड हो जाते हैं, उसकी जगा क्या करता नए sperm generate करता है और बहुत ही potent सक्तिसाली बना देता है जिनको पुत्र की जो है चहात होती है संतान की चहात होती है ऐसे केस में इस दवाई का सेवन करते हैं तुरंत आराम मिलेगा साथियों इसके अंदर असोगंधा मिला है असोगंधा एक crude ड्रग है जिसके इस्तमाल से क्या होता है कि दबाव तनाव ठकान टेंसन हजिटेशन वरी दूर हो जाती है और यह क्या करता है साथियों इनक्रीज दिन नमबर आफ इस्पर्म काउंट इस्पर्म काउंट तो बढ़ाते हैं साथिसाथ उसकी mobility को भी बढ़ाता है और यह क्या करता है Improvement of quality सीमन करता है और इंक्रीज भी लांगा टेस्टोस्टिरान टेस्टोस्टिरान हार्मोन को बढ़ाता है उससे क्या होता है सेक्स करने की इच्छा ज़ाधा जागरित होती है Libido and reduce the anxiety और टेंसन चिंता मुक्त को दूर करती है और पुर्स और महिला के अंदर जो gap होता है उस gap को दूर करता है और partner बहुत ही खुश रहता है साथियों इसके अंदर सिलाजीत मिला है ये सिलाजीत साथियों क्या होता है extra sexual improvement के लिए होता है और increase the passion और ये क्या करता है passion को बढ़ाता है कहने का मतलब है पती पतनी के प्रेम को बढ़ाता है and increase the sexual power and stamina ज़्यादा देर तक जो है partner के साथ संभोग कर सकते है तो इस तरह की ये दवाई है साथियों साथि साथ इसमें जावित्री में दिये है जावित्री जो है साथियों क्या होता है premature ejaculation इसको prevent करती है कहने का मतलब है जो सीग पतन हो जाता है उसको prevent करती है और time को बढ़ाती है साथि अकरकारा इसमें मिला है अकारा इसमें जिसको हम कह सकते हैं युनानी भासा में testosterone level जो होता है hormone होता है पूरुसों में उसको increase करती है और इसमें roomy मस्तगी मिला है साथियों roomy मस्तगी क्या करता है erectile dysfunction जो होते है सीगर पतन होता है उसको correct करती है तो उसको जो है समस्या को दूर करती है साथियों और भी बहुत सी चीज़े मिली है साथियों इसमें जब देखेंगे osimum symptom मिला है कहने का मतलब है तुलसी इसके अंदर मिली है और जो है साथियों जो है बहुत सी चीज़े मिले arka, kyora मिला है and work, nukra मिला है साथियों कहने का मतलब है silver foil मतलब चांदी का पानी साथियों ये देखिए इसमें दवाईया है चांदी के पानी की तरह ये देखिए धाया तो चांदी के color की गोलि है उसके उपर चांदी का पानी चढ़ा हुआ है साथियों इसके अंदर और भी बहुत सी चीज़े पड़ी हुई है साथियों ये बहुत ही safe और बहुत ही अच्छी दवा है जिससे 100% आपको response मिलना है साथियों यूजेज की बात करेंगे तो जैसा कि भी composition और description में बताया है enhance the desire to have more sex and increase the tone and intense pleasure कहने का मतलब है improve the number of sperm और वीर की गुरोता में सुधार करता है टेस्टोइश्टिरान हार्मोन को बढ़ाता है उसके इस्तर को बढ़ाता है शुक्राणओं की संख्या को बढ़ाता है और उसके अंतर गदिसीलता को भी ये बढ़ाता है साथि-साथ क्या होता है यौन दुरबलता sex की जो weakness होती है उसको दूर करता है और इस फूर्ती देता है और ये क्या होता है कि premature education तो साथियों साइड एफेक्ट की बात करेंगे तो 100% सेफ ए 100% हरबल है असलिए इसमें किसी तरह का साइड एफेक्ट नहीं है NOSाइड साथ इसके हम डोज की बात करेंगे तो तबले कहने का मतलब है टू पिल्स टू आवर्स बिफोर sexual intercourse कहने का मतलब है पार्टनर के साथ जब संभोग करने जाएंगे उसके दो घंटा पहले गुनुने पानी के साथ या दूद के साथ दो टाइबलेट जो है साथियों इस तरह की आप खाएंगे साथियों यह देखिए मैं दिखा रहा हूं साथियों और तुरंटी रिस्पांस मिलेगा साथियों इस तरह की गोली है साथियों यह देखिए चांदी के वकर की चड़ी हुई और दो टाइबलेट जो है इसको रेगुलर लेंगे किसी तरह का साइड इफेक्ट नहीं होगा साथियों और तुरंट आरा मिलेगा साथियों साथियों पिकैसन और वार्निंग की बात करेंगे तो इसमें जो है साथियों हंडेट परसेंट सेफ हैं फिर भी एक बार डाप्टर की सला जरूर लें उसके बाद इसका सेवन करें 279 रुपीज यमार्पी है साथियों नमस्कार